This ain't over. You know that.
तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? I hope अच्छे होंगे। तो जैसा कि आप देखते हैं हमेशा मैं आपके लिए वीडियो लेकर के आता रहता हूँ। तो फिर से मैं ऐसी जो बातें कर रहा हूँ यहाँ पे, मैं miracle thunder के अपडेट्स कैसे करते हैं, अपडेट मैनुअली आपको कैसे अपडेट करना होता है, तो ये सारा चीज़ मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ फ्रेंड्स। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। बट अगर आपको पता है, अगर आपको लगता है कि ये अपडेट हमें बहुत पहले पता चल चुका है तो बिल्कुल भी वीडियो को स्किप कर सकते हैं। बट अगर आपको नहीं पता है मिरेकल को, क्योंकि कभी-कभी नए यूज़र भी आते हैं तो उनके लिए भी वीडियो बहुत हेल्पफुल होती है। तो मैं जो वीडियो बना रहा हूँ फ्रेंड्स, तो ये मिरेकल का अपडेट कैसे हमें डाउनलोड करना है, कैसे हमें इंस्टॉल करना है और क्या अपडेट आया हुआ है, मैं ये इतने सारे कंटेंट बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखें अगर आप नए हैं तो, और अगर आप जानते हैं तो वीडियो को स्किप कर सकते हैं, बाकी आप वीडियो में बने रहें। तो चलिए हम सबसे पहले हम इसका सेटअप को डाउनलोड करते हैं कि सेटअप को हम कैसे डाउनलोड करना है सारी चीज़ें। तो आपको क्रोम में जाना है, गूगल में जाना है। गूगल में जाने के बाद आपको लिखना है miracle GSM. Miracle GSM आपको लिख देना है। उसके बाद आपको जाना है जीएसएम फोरम में आप चले जाइए, या फिर और भी आपको आप बैक अगर आप जीएसएम फोरम में नहीं जाना चाहते हैं तो भी आपको देखिए यहाँ पे लेटेस्ट वर्जन इसका 3.19 चल रहा है, यहाँ पे इसका जो लेटेस्ट वर्जन है, ठीक है। तो आप यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं, आप यहाँ से भी मिरेकल कहीं से भी आप सेटअप को डाउनलोड कर सकते हैं। पर जीएसएम फोरम भी बेस्ट है क्योंकि यहाँ से आप सारे अपडेट्स को पढ़ सकते हैं, सारी चीज़ को आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं बहुत ही ईजिली तरीके से। तो चलिए मैं इसकी डाउनलोड करता हूँ फ्रेंड। हालांकि एक्चुअल मैंने डाउनलोड किया हुआ है, मैं आपको सारा प्रोसेस बता रहा हूँ कि कैसे आप नए यूज़र होंगे तो कैसे आपको अपडेट्स को डाउनलोड करना है। तो ये सारा चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे आप पढ़ेंगे तो सारा कुछ आपको ये पता चलता है कि कौन से सीपीयू, कौन से मॉडल कैसे हमने इसमें ऐड किए हुए हैं, सारा चीज़ यहाँ पे आपको पता चल जाएगा। तो ये डाउनलोड के देखिए चार सोर्सेज आपको दिखाई दे रहे हैं, तो आप किसी भी एक लिंक पे डाउनलोड पे आप क्लिक करेंगे तो आप उसके चले जाएंगे। तो देखिए ये खुल चुका है। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं यहाँ पे मिरेकल 3.8 जो 18 चल रहा था वो आ गया यहाँ पे 3.19, ये हमारा अपडेट वर्जन आ चुका है। तो और यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वालकॉम के आपको मीडियाटेक को आपके ड्राइवर्स भी यहाँ पे मिल जाते हैं। बट आप अगर नए यूज़र हैं तो डायरेक्ट आप सेटअप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप नए यूज़र हैं तो सेटअप डाउनलोड कर सकते हैं, 1.1 जीबी का है। बट अगर आप ओल्ड यूज़र हैं, मतलब आप पहले से मिरेकल चला रहे हैं, तो आपको उतनी बड़ी फाइल डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, केवल आपको ये अपडेट वाली फाइल डाउनलोड कर लेनी है और आपका काम हो जाएगा। तो जैसे आप इसको क्लिक करेंगे और ये डाउनलोड होना चालू हो जाएगी। फ्रेंड्स ये देखिए डाउनलोड होना, क्लिक here कर देंगे तो डाउनलोड होना चालू हो जाएगी। और मैंने एक्चुअल में डाउनलोड की हुई है। तो तो फ्रेंड्स हमें इसे कर लेना है स्ट्रैक, तो हम इसे कर लेते हैं फटाक से स्ट्रैक कर लेते हैं फ्रेंड। तो स्ट्रैक टू कर लेते हैं। तो ये हमारी स्टैक होना फाइल स्टार्ट हो गई है। तो ये सारा वीडियो आप स्टेप बाय स्टेप देखिएगा, क्योंकि आपको इसका अपडेट भी पता चलेगा और इसको कैसे मैनुअली अपडेट करते हैं वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे पता चल जाएगी। तो ये देखिए मेरे फ्रेंड, हमने यहाँ पे कर दिया है। अब इसे आपको कर लेना है ओपन, अब इसे भी कर लेना है आपको ओपन। और ये जो आपके पास ये दिख रहे हैं फाइलें जो आपको दिख रही हैं यहाँ पे, इनको कर लेना है कॉपी, इनको आपको कर लेना है कॉपी। कॉपी करने के बाद आपको जाना है सीधा miracle thunder के लोकेशन पे जाना है। तो हम फटाक से इसको करेंगे ओपन फाइल लोकेशन। तो मिरेकल ये जहाँ पे इंस्टॉल हुआ है ये आपके हम उस लोकेशन पे पहुँच जाएंगे। अब यहाँ पे क्या करना है, जो फ्रेंड्स हमने कॉपी किया है उस कॉपी को हम यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। और पेस्ट करने के बाद अब यहाँ पे रिप्लेस फाइल, मतलब पुरानी फाइलें डिलीट करके हमें नई फाइलों को रिप्लेस करना है। तो हम उसको रिप्लेस पे ही टिक करेंगे। और ये देखिए हमारा ये जम डन हो चुका है। तो अब ये जो हमारा ओल्ड वर्जन था, हालांकि मैंने ओल्ड वर्जन आपको दिखाया नहीं, बट यहाँ पे ओल्ड वर्जन नहीं चलता, वो आपको न्यू वर्जन लेटेस्ट वर्जन के लिए मैसेज एक डालते। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसको मैनुअली अपडेट कर दिया है। इसको हम कर देते हैं क्लोज। उसके बाद अब हम लगाते हैं miracle thunder को। और miracle thunder लगाने के बाद आपको दिखाते हैं सारी चीज़ें यहाँ पे। तो ये हम miracle thunder आपको दिखा देते हैं। ये छोटा सा डिवाइस miracle thunder है जो कि हम इसको यूज़ करने वाले हैं और इसमें जो अपडेट्स है उस अपडेट्स के बारे में भी आपको हम बताते हैं। तो हमने लगा दिया है, हमने इंटरनेट यहाँ पे हमारा कनेक्ट है, <coughs> सारी चीज़ें। <coughs> टेन इयर्स ये खुल रहा है miracle thunder, और इसमें क्या नया अपडेट है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो I hope ये जो अपडेट का प्रोसेस है आपको I hope समझ में आया होगा। अगर ये समझ में आया है तो फ्रेंड्स हमारे चैनल को लाइक और Subscribe करना बिल्कुल ही ना भूलें, क्योंकि ये जो अपडेट्स मैं आपके लिए लेकर के आ रहा हूँ, अपडेट्स मैं डाल रहा हूँ, तो ये हमेशा आपको अपडेट ऐसे ही होना है। तो अब ये खुल जाता है तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पे ये बता देता हूँ कि इसमें क्या-क्या नया अभी ऐड हुआ है। तो चलिए एक बार छोटा सा एक हाईलाइट कर देते हैं फटाक से, क्योंकि मैं पहले से चलाता हूँ तो यहाँ पे सारी चीज़ें हमारी इन्फॉर्मेशन आ चुकी है, क्या है कैसा है, क्या इन्होंने एडिट इसमें किया हुआ है। तो आप सारा चीज़ यहाँ पे इकतीस मार्च को ये अपडेट आया था, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं आज ये इकतीस मार्च को ही अपडेट आया था। जो इसका न्यू वर्जन है मैं आपको बताना चाहूँगा इकतीस मार्च को ये अपडेट आया था। और मैं जो आज वीडियो बना रहा हूँ तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं काफ़ी आपको इसमें अपडेट बने रहना है फ्रेंड्स। तो ये इकतीस मार्च को अपडेट जो आया था इसमें जो इन्होंने एडिट किया है Xiaomi सी सी नाइन, ये सारा इसमें ऐड हुआ है, क्वालकॉम के ऑथ ऐड हुए हैं यहाँ पे, ऐड वीवो, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे जा करके पढ़ भी सकते हैं। और ये पूरा आपको यहाँ पे बताता है कि हमने क्या क्या यहाँ पे किया हुआ है। तो चलिए उसके बाद आप देखेंगे एम टी के, एस पी डी, और जो इसमें सबसे पहले मैं अपडेट देना चाहूँगा, इसमें डायरेक्टली जोड़ दिया इन्होंने M M C I S P pinouts का यहाँ पे कर दिया है। तो आप, आप उसका सॉकेट, मिरेकल का एक सॉकेट आता है, आप उसे एडॉप्टर आता है, आप उसे यूज़ करके आप यहाँ से पोर्ट को जैसे ही आप I S P करेंगे, स्कैन करेंगे, पहले आपको I S P के लिए एक अलग से मिरेकल का चलाना पड़ता था सेटअप, बट यहाँ पे आपको कोई भी अलग से सेटअप चलाने की ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ पे उसको I S P pin out करके आप यहाँ से पोर्ट इसको स्कैन करके और यहाँ पे आप format, read info, F R P remove और यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें आप फैक्ट्री रिसेट यहाँ पे आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे ज़्यादातर बेसिकली हमें फॉर्मेट ही करना होता है जो भी फ़ोन पर। आज की डेट में इतने सारे लोडर डल चुके हैं और काफ़ी सारा चीज़ हो चुका है, इसलिए यहाँ पे बहुत ही ईजिली हो चुका है। एक्स्ट्रा में भी हम जाते हैं तो एक्स्ट्रा में भी आप यहाँ पे जैसे हम डंप की बात करें, आप यहाँ पे डाटा की बात करें तो यहाँ से भी आप काम कर सकते हैं। तो ये एक चीज़ था जो कि फर्स्ट हमने बताया। मीडियाटेक का है तो मीडियाटेक में आपको पता ही है सारा चीज़ कैसे इंटरफेस को हम यूज़ करते हैं। बाकी आपको इन सारी चीज़ों का डीपली में नॉलेज चाहिए तो हाँ, आप हमारे Asia Telecom को ज्वाइन कर सकते हैं, तो जिसमें आपको प्रॉपर वे में हर एक चीज़ स्टेप बाय स्टेप सिखाई जाएगी कि आपको कैसे इस वे में काम करना है। तो ये सारी चीज़ें इनमें जो टैब है सारा चीज़ आप देख सकते हैं और फॉर्मेटिंग यहाँ पे, तो जो ये इसकी अनलॉकिंग है, जो यहाँ पे जो पहले सारे काफ़ी मैंने पहले वीडियो में बनाया हुआ है, तो यहाँ पे अनलॉक में जाने के बाद आपको सारी चीज़ें टैब को आप यूज़ कर सकते हैं। आप यहाँ पे देखेंगे चार मॉडल हैं यहाँ पे, जेनरिक एम टी के, और यहाँ पे अगर U F S Android version 11 है तो भी ये सपोर्ट कर रहा है। उसके बाद एम एम सी है या यू एफ एस है तो आप यहाँ पे सेलेक्ट करके अपना ब्रांड और मॉडल ले करके आप यहाँ पे बहुत ईजिली तरीके से अनलॉकिंग कर सकते हैं। अनलॉक फिक्स में जाने के बाद वो सारी चीज़ें आपको पता ही है, फिक्स डी एल, बेस बैंड, ये सारी चीज़ें हमारी यहाँ पे है। और यहाँ पे आप कुछ एस पी डी में जाएंगे तो एस पी डी आप देख सकते हैं। क्वालकॉम, क्वालकॉम में भी इन्होंने बताया कि Xiaomi के हमने ऐड किए हुए हैं यहाँ पे आप सारी चीज़ें। और ये आप देख सकते हैं reboot to E D L fast boot. काफ़ी सारे कमेंट आते हैं फ्रेंड्स की कैसे हमें ई डी एल से फास्ट बूट या फास्ट बूट से ई डी एल लाना है, तो सारी चीज़ें यहाँ पे हमारा है। ये देखिए रिबूट का ऑप्शन है, तो आप यहाँ से जा करके फास्ट बूट, तो reboot download, reboot boot loader, fast boot, reboot to fast boot to E D L, ये देखिए ये है आपका reboot to fast boot to E D L। मतलब काफ़ी सारे स्टूडेंट बोलते हैं या फिर जो भी व्यूअर बोलते हैं कि सर हमें फास्ट बूट से ई डी एल कैसे लाना है, तो पर बट फास्ट बूट जो हमारा लॉक होता है, बट अगर आपका फास्ट बूट मोड में आ रहा है तो आप यहाँ से ई डी एल को बहुत ही ईजिली तरीके से ले सकते हैं। इसके ऊपर मैं एक प्रॉपर वीडियो बना दूंगा जिसमें कि आपको समझ में आ जाए कि एक्चुअल में वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो मैं प्रॉपर इस पर एक वीडियो बना दूंगा कि फास्ट बूट मोड से ई डी एल मोड पे जा रहा है कि नहीं जा रहा है। तो आप यहाँ पे जा करके रिबूट पे क्लिक करेंगे और अपना ये मेथड जो भी आपको रिबूट करना है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको सीधा स्टार्ट बटन कर देना है और आपका यहाँ पे हो जाएगा। आई होप ये छोटी छोटी बातें हैं, सारी चीज़ें मैं यहाँ पे सब कुछ तो अभी नहीं क्लियर कर सकता क्योंकि सारा बहुत बड़ा टैब है। मिरेकल वालों ने बहुत काफ़ी अच्छा टीम वर्क है इनका, सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हैं। और ये यहाँ पे फ्लैशिंग वगैरह है और सब कुछ बहुत ही अच्छा है। सर्विस ओल्ड है, राइट फ्लैश में जाने के बाद ये सारे टैब खुल जाते हैं। यहाँ पे बहुत अच्छा ये टूल जो वर्क कर रहा है फ्रेंड्स, मैं आपको सारा डिटेल जितना हो सकता है मैं उतना देने की कोशिश कर सकता हूँ। android में दो मोड होते हैं, ADB और फास्टबूट जो मोड है, ये सारे मोड आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। पर ये ADB आपका जो OEM और आपका USB डिबगिंग ऑन होगा तभी जा कर के ये काम आप कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पे फ्रेंड्स। और दूसरी चीज़ आप MT के जो भी है क्वालकॉम और सारा इंटरफेस को आपको प्रॉपर वे तो यहाँ पे मिरेकल का जो हमने आपको बताया आई होगा आपको सारी चीज़ें समझ में आई होगी फ्रेंड्स। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, कैसे हम मैंने क्या क्या बताया था कि पहले मैंने बोला था कि जो मैं आपको बताने वाला हूँ यहाँ पे आ, सबसे पहले मैं इसको कैसे इंस्टॉल करते हैं, कैसे डाउनलोड करते हैं, फिर कैसे मैनुअली इंस्टॉल करते हैं और इसको फाइनली इसमें क्या अपडेट है, वो सारी चीज़ें मैं यहाँ पे आपको बताया। तो आई होप अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही ना भूलें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.